चंदन, पढ़ पढ़ के दिमाग खराब हो चुका है मैम, क्या करें हम, पढ़ना तो पड़ेगा जब तक सिलेक्शन नहीं हो जाता, you can't do anything. Well, सबसे पहली जो न्यूज़ है वो जी ट्वेंटी के बारे में है, क्योंकि मोदी जी ने बोला है कि जी ट्वेंटी की जो समिट है ये बहुत ज़्यादा फ्रूटफुल रही है। तो आइए ज़रा जानते हैं इसके बारे में कि इस पर्टिकुलर समिट के अंदर क्या-क्या बातें बताई गई हैं। देखिए, क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि दो दिनों की जी ट्वेंटी की जो समिट है ये अभी हाल ही में thirty first of October two thousand twenty one को खत्म हुई है, बिल्कुल सही लिखा है। दूसरा लिखा हुआ है कि इसके अंदर Rome Declaration को एक्सेप्ट किया गया है। बस बच्चा, सवाल यहां से बनेगा, समझ गए? सवाल कहां से बनेगा? सवाल बनेगा Rome Declaration से। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? Both the statement are correct. आपसे सिंपल क्वेश्चन पूछा जाएगा कि ये बताओ Rome Declaration अभी हाल ही में चर्चा में था, ये किस चीज से जुड़ा हुआ है? आप बोलोगे जी ट्वेंटी की टू थाउजेंड ट्वेंटी वन की जो समिट है उससे जुड़ा हुआ है। क्यों? क्योंकि इसका इस बार का जो आयोजन है वो इटली की कैपिटल रोम के अंदर किया गया। सवाल, रोम कौन सी नदी के किनारे पर लोकेटेड है? फटाफट से कमेंट बॉक्स के अंदर आंसर करके बताइएगा, ठीक है? अरे होए, नया वाला मोबाइल आया है किसी का, हाँ ओके वेल, आइए जरा पॉइंट पे बात करते हैं। देखो, दो दिनों की समिट थी, इटली के अंदर इसका आयोजन किया गया। अब इसमें देखो Rome Declaration जो है ना, इसमें कुछ भी नहीं है, कसम से बताना है, इसमें कुछ भी नहीं है, वही रोजमर्रा की बातें हैं, वही क्या चाय, वही कॉफी, वही बिस्किट। देखो, सबसे पहले हम बात करेंगे चाय की, यानी कि इन्होंने यहाँ पे फोकस किया है हेल्थ सेक्टर के ऊपर। दूसरा इन्होंने जो फोकस किया है वो है क्लाइमेट चेंज के ऊपर, और तीसरा इन्होंने फोकस किया है सस्टेनेबल वर्ल्ड के ऊपर। यानी कि ये तीन चीज़ें जो हैं इनको इन्होंने Rome Declaration के अंदर लिखा हुआ है। अगर तुमसे पूछा जाए Rome Declaration के अंदर टोटल कितने पॉइंट्स रखे गए हैं, तो इसके अंदर टोटल सोलह पॉइंट्स रखे गए हैं जो इन्हीं तीनों चीज़ों के बारे में बात बताते हैं। चलो ठीक है, बहुत अच्छी बात। लेकिन यहाँ पे एक और पॉइंट बोला गया, वो क्या बोला गया है? इन्होंने कहा कि जो डब्ल्यू एच ओ है, क्या कहा? जो डब्ल्यू एच ओ है जो अपने काम को बहुत बेहतर तरीके से कर तो रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं ये लैक कर रहा है, जिसकी वजह से कोविड के जो केसेस हैं वो क्या हो गए, बढ़ना एक बार फिर से शुरू हो गए। तो सभी देशों ने, यानी कि उन्नीस देश और यूरोपियन यूनियन, इन लोगों ने मिलकर कहा है कि हम डब्ल्यू टी ओ का साथ देंगे, यानी कि टेड्रोस अंकल के साथ में काम करेंगे। अभी दो दिन पहले मैंने आपको बताया था कि डब्ल्यू एच ओ के अंदर जो टेड्रोस अंकल हैं, यानी कि ये कौन है, ये अध्यक्ष है ना डब्ल्यू एच ओ के, तो इनका जो कार्यकाल है वो सेकेंड टर्म के लिए बढ़ा दिया गया और पांच सालों तक ये एज अ प्रेसिडेंट काम करने वाले हैं, ठीक है, ये ध्यान रखना। अच्छा, तो मैम इसमें क्या कोई थीम वीम भी कॉन्सेप्ट आया है? नहीं, इसके अंदर कोई थीम वीम का कॉन्सेप्ट नहीं आया है, सिर्फ इसके अंदर इस शब्द का प्रयोग किया गया। तो ये सब बातें हो गई किसके बारे में, इनके बारे में। चलिए आइए अब जरा चलते हैं सवालों की तरफ। जयश्री पहले ही बता लिया साहब, हनी ओके, चाय हो गई हेल्थ, कॉफी हो गई क्लाइमेट, समोसा हो गया एसडीजी। हे भगवान, सुबह सुबह समोसा। चलो बताओ, G twenty two thousand twenty twenty का आयोजन जो है वो कहाँ पर किया गया था? फटाफट से आंसर करके बताओ, जल्दी से आंसर करो। आ, तुम्हारा पेपर 18 तारीख को, 18 दिसंबर को है, तो कम से कम 5 दिसंबर तक का तो पढ़ना ही पड़ेगा। इसका आंसर बनेगा सऊदी अरेबिया के अंदर इसका आयोजन किया गया। नेक्स्ट सुनिएगा, 2021 में कौन सी वाली जी, ऑब्वियस सी बात है 20 की सीरीज चल रही है, तो 20 वाले का आयोजन इटली के अंदर किया गया। नेक्स्ट वाली 20 का आयोजन कहाँ पे किया जाएगा? ये होगा इंडोनेशिया के अंदर। और बस यही बोला गया है कि अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों, इंडोनेशिया से कहा है। अगला सुनिएगा, जी ट्वेंटी की समिट 2023 में कहाँ होगी? भारत के अंदर होगी। और अगर आपसे 24 की पूछ ली जाए तो ये ब्राजील के अंदर कंडक्ट करी जाएगी। नेक्स्ट, जी ट्वेंटी को बनाया कब गया था? तो 1999 में इसकी फॉर्मेशन की जाती है, इसका गठन किया जाता है। अगला, आसियान और इंडिया की जो अभी हाल ही में बैठक हुई थी, इस पर्टिकुलर बैठक के अंदर कौन सा एडिशन था ये? तो ये एटीन्थ एडिशन था। कौन सा? एटीन। किसने होस्ट किया? तो ब्रूनी के द्वारा इसको होस्ट किया गया था और इसके अंदर मोदी जी ने पार्टिसिपेट किया था, राइट। नेक्स्ट पे आ जाइए, योगेंद्र, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। आशीष, अरे भाई लाइव क्लास है, रिकॉर्डेड नहीं है, पढ़ो। आसियान एडिशन जो है 2021 का कहाँ पे होस्ट किया जाएगा? तो ये ब्रूनी के अंदर होगा। ध्यान दीजिएगा, इंडिया आसियान लिख के आएगा तो भी ब्रूनी होगा, सिर्फ आसियान लिख के आएगा तो भी ब्रूनी होगा, इसके अंदर कुछ गड़बड़ मत कर देना, ठीक है। अगला सुनिएगा, जी सेवन ट्वेंटी ट्वेंटी यूएसए के अंदर, लेकिन इसको कंडक्ट नहीं किया गया था क्योंकि कोविड के केसेस बहुत ज़्यादा उस समय पर थे। अगला, फुजैरा डिक्लेरेशन, ये किस चीज़ से जुड़ा हुआ है? तो फुजैरा डिक्लेरेशन है एनडीबी के बारे में। एनडीबी क्या है? बैंक है। किसका बैंक है ये? ब्रिक्स के देशों का ये बैंक है, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? ये आपको शंघाई के अंदर देखने को मिलेगा। मिष्टू, वेरी गुड। तो ये था अपने लोगों का आज का सेशन जहाँ पे मैंने आपको सारी चीजें पढ़ा दी हैं और अब आपसे मुलाकात करेंगे कितने बजे तो मुझे भी नहीं पता। तो जस्ट विश कि आपकी ये जो दिवाली है ये और भी ज़्यादा रोशन हो और आने वाला समय जो है वो आपका खुशियों के साथ में भरा है। इसी के साथ में भैया नए वाले पेड बैच के बारे में भी बता दें, बिकॉज दिस इज ठीक है, तुम सबके लिए गिफ्ट लाएंगे, खुश हैप्पी। चलिए, तो ये ध्यान दीजिएगा कि कल सुबह आपका रिकॉर्डेड क्लास रहेगा अक्टूबर का करंट अफेयर। चार तारीख को क्लास नहीं होगा, पाँच को आई विल ट्राई की क्लास ले लें, इन केस अगर पॉसिबल हुआ तो I will take the class, otherwise उस दिन भी छुट्टी मना लेना, भैया दूध पे सीधे मिलेंगे तुम लोग को, ठीक है। तो ये है आपके पेड बैचेस का यहाँ पे प्रोविजन, तीन तारीख से स्टार्ट हो गया। कृति टेन कोड यूज करके आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। हर संडे को आपका SSC कॉम्बैक्ट होता है, again the code will be Krati ten. And wish you all happy Diwali, ठीक है। तो मिलते हैं अपनी जगह पर, पुरानी वाली वहीं पर, ठीक है। आप लोगों से टिल देन खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। Wish you all happy Diwali, bye bye and take care guys.